असलाम अलेकम फ्रेंड्स कैसे हैं सब खीक हैं आज की वीडियो बहुत इंपॉर्टन्ट है इसमें हम डिसक्स करेंगे के कैनिडा में ओल्ड एज बेनिफिट्स क्या हैं और कितनी तरह के हैं और उसके मुतालिक और भी जो मुख्तलिफ यानी सवालात किये जाते हैं वो भी ह अग्रेया से तमाम दोस्त जिन ये अब तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया उनसे रिक्वेस्ट एकाएं ले मेरा चैनल सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि आने वाली हर वीडियो बरवकत उन तक पहुंश सकें तो चले फ्रेंड्स वीडिय pension plan ठीक है यह eligible हो जाते हैं आप अगर आप 60 या 60 से ज्यादा है या 65 के भी हैं तो आप apply कर सकते हैं तो ज्यादा वैसे better consider किया जाता है कि आप after 65 इसको या अगर apply करें तो मगर आप eligible 60 से हो जाते हैं अच्छा उसके मुतालिक थोड़ी सी एक चोटी सी condition है depend करता है मतलब कितनी आपको मिलती है कि आपने कितनी contribution की है कितनी एरसे केंड़ा में काम किया है ठीक है ना तो यह तमाम चीजें इस पर यानि कह सकते हैं कि असर अंदाज होती है मगर everybody is eligible for that और उसके लिए सिर्फ चोटी सी requirement यह है कि आपने at least यार एक तो पूरी जिंदगी में क्या आप कह सकते हैं कि qualified contribution में की हो ठीक है ना तो 2022 में for example मैं आपको बताता जाता हूं कि इसकी on average जो थी वह एक amount वह 717.15 तो यह एक taxable यानि income यह आपकी retirement के बाद आपकी a part of your जो होती थी income regular before retirement उसको replace करते है not on the whole क्योंकि on the whole तो आपको पता है कि एक बंदा ठीक ठाक कमा रहा था मगर retirement के बाद आपको पता है repension उतनी तो नहीं होती है मगर यह at least आपको something जिसको कहते है better than nothing तो आपको वह दी जाती है ठीक है न और यह आपको अराम से घर बैटे मिलती इसके लिए आपको जाव भी नहीं करनी पड़ती है ठीक है अच्छा उसमें next आजाता है OAS जो के बनता है old age security pension ठीक है वो आप qualify करते हैं अगर आप 65 या 65 से अबाब हैं तो आप उसके लिए qualified होते हैं उसमें service canada बाज वकात आपको automatically भी enroll कर लेता है मगर उस सूरत में वो आपको इसके लिए apply तो करना पड़ता है मगर मैं इस case में बात कर रहा है जब आपको automatically वो enroll कर लेते हैं तो चलें आपका आदे से ज़्यादा काम बच जाता है ठीक है न तो बड़ी खुशाइन चीज़ है ये भी अच्छा इसमें यह है जो OAS है न य यह मतलब कह सकते हैं यह भी 700 प्लस ही होती है इसकी में exact figure तो नहीं आपको दे सकता है यह 700 प्लस ही होती है ठीक है और इसके बारे में अच्छा मुख्ती सवालाद भी किये जाते है old age use security pension है कि यह cancel भी हो सकती है मतलब for some reason जी बिलकुल यह cancel हो सकती है वो किस तरह कि अगर आ six month आप out of Canada रहते हैं in a year ठीक है तो फिर यह cancel हो जाती है यानि cancel हो सकती है और इसके लावा आपने यानि इसकी ना एक और भी है थोड़ी सी terms and condition कि इसके लिए आपको 18 साल की age के बाद at least 10 साल आपको Canada में रहना आपका लाजबी है ठीक है तब आप इसके लिए qualified करते है minimum के लिए old age security pension के लिए तो उसके इलावा अगर आपने 18 साल के बाद 40 साल तक आप यहां रहे हैं तो फिर आप maximum amount के लिए qualified करते हैं जी है तो यह इसकी दो sides है minimum और maximum तो मैंने का यह भी आपको बताता चलो ठीक है अच्छा इसके लावा मेरा कोई भी ऐसा वहन और भाई जिसने आज तक कैनेडा में काम नहीं किया मज़ेगी बात है वो भी इसके लिए eligible होता है और वो minimum minimum 625 तक वो उसको यानी वो दिया जाता है पर मत तो जो के बहुत ही खुशाइन बात है कि at least आपने कोची भी नहीं किया तो यार वो फिर भी आपकी take care कर रहे हैं देखे कितनी अच जैसे पहले भी mention किया गया यार यह welfare state है यह अपने citizens का बहुत ख्याल रहे है especially senior citizens का यह बहुत care करती है उन्हें पता आता है कि इन्होंने यार अपनी सारी उमर इस मुल्क को बनाने में इस मुल्क की दरख्यमी लगाई है तो फिर जब उनका वक्त आता तो फिर वो उसके ब pension जो कम होती है तो उनको कह सकते हैं कि मतलब help out करने के लिए ताके उनका गुजारा जरा अच्छे तरीके से हो सके तो इसलिए उनको यह additional यह आप कह सकते हैं benefit दिया जाते हैं तो यह overall तीन तरह के friends यह benefits offer किये जाते हैं आप यह Canadian citizen हो यह at least permanent resident हो तो उनको यह दिये जाते है अच्छा उसके लावा मैं आपको एक और चीज़ बताता चलूं कि Canada में आपकी जो भी income होती है चाहे वो pension से हो चाहे वो employment से हो चाहे वो investment आपने कहीं भी की हो ठीक है तो वो आपको उसकी tax return file करनी पड़ती है ठीक है you are required to do that तो क्योंकि आप जहरी बात है यहां के sources से अग अगर आप कमा रहे हैं तो आपको फिर tax return भी file करनी पड़े हैं ठीक है ना तो इसके लावा मैं आपको benefits के बारे में जिकर कर रहा था तो मैं आपको यह भी चीज़ बताता चलूं कि यह तो चले वह benefits हैं जो यूई ली दिये जाते हैं offer किये जाते हैं अच्छा इसके लाव और उसमें बहुत ही minimum charges पर आप यानि वह आपको pick and drop की service मुईया करते हैं ठीक है अच्छा इसके लावा मतलब कोई disable हजरात उनको भी जबर्दस कि सर्विस परवाइड की जाती है real trans की special ram गाडियों में बने होते है special modified गारियां तियार की होती है ठीक है उन्होंने accessible transport तो इस इसी purpose के लिए तियार की जाती है ताके जो disable हजरात है वो easily commute कर सके बाद हजरात अपने walker के जाए commute कर रहे होते हैं बाद electric scooter होता है तो वो अराम से यह निक उससे commute कर सके अच्छा उसके इलावा wheel trans के इलावा जो मैं बात कर रहा हूं क्योंकि wheel trans में तो specially modified गारियां इसमें त्यार की हुई है ना इस purpose के लिए उसके इलावा भी आप TTC के देखें तो जो buss है ना वो specially इन्होंने design की हुई है कि वो आम जो disable हजरात है उनके लिए accessible हो मिसाल के तोरपे अब तकरीबन हर buss में यह system है कि अगर कोई ऐसा senior होता है या कोई मतलब बच्चों वाले कोई खवातीन है तो उनके लिए especially जो फ्रेंट हो रहा वो बखादा नील होता है नीचे to the ground believe career बड़ा जबर्दस उनके लिए सहुलत होती है क्योंकि बाद उकार नहीं उठा के बच्चे का स्ट्रॉल वो पर रख सकते मुश्किल होती है तो आराम से नीचे नील होता है तो उस पे easily वो अंदर चले जाते है ठीक है और उसके अलावा side से ram भी खुलता है अगर मिसाल क scooter हो या wheelchair हो या वो walker की अराम से अंदर walking कर जाते हैं तो उसके बाद बाकाईदा especially driver उतरता है वो open करता है उनको assist करता है जब अंदर चले जाती है तो उसके लावा फिर उसको रैम को बंद करके फिर जाके driving seat पे बाएज़ता है तो आप कह सकते हैं कि कितनी जबर्दस सर्व business हो गया good friday इस तरह के जो भी इनके जो events आते हैं तो उसके special believe करेंगे seniors के लिए discounts announce करते हैं मुक्तलिफ companies को 10% दे रहा होता को more than 10% और मुक्तलिफ banks में special के लिए lines भी अलादा लगाई होती है ताके they don't have to wait with them like regular customers उनको specially accommodate किया जाता है तो मेरे एक दोस्ते तो उन्हेंने request की थी कि यार kindly आपना वो अमेरिका से थे तो उन्हेंने का था करनली आप Canada में जो senior citizens को benefits दिए जाते हैं आप करनली उस पर वीडियो बनाएं तो मैंने का चले इस पर एक बाकाईदा वीडियो बना देता हूं ताके बजाए कि comments में जव देरी पहुंच जाती है और यह easy आपको पता है यह way of communication अच्छा इसकी इलावा तो सबसे बड़ा benefit है ना वो मैं आपको mention करता चलूं वो है medical system है वो हो कहते हैं वो सबसे important चीज़ सबसे end में आती है तो यह सबसे ज्यादा important चीज़ है यहां की आप believe करें दुनिया के किसी इस भी मलक में चलने है जितना मर्जी को तरकी आफ़ता ड्वेल्ब कंट्री अगर आपको ख़दाना खासता है एक दफ़ा वहां पे इलाज अपनी जर्चे करवाना पड़ गया ना तो बल्यावी में कहते हैं आपको लाग पता जाएगा बहुत महिंगा होता है बहुत ज् सब्सक्राइब को दिखाते हैं और को ख़दाना खासता आपकी सर्जरी आपको कुछ भी ब्लग टेस्ट हैं हार्ली मरा कपल अफ टेस्ट हैं जो के कवर नहीं होते हैं वह बहुत माइनर से हैं यानि आई आउट अफ हंडर मैं है तो परसंट त्री परसंट फिच वैरी मिन करें ये बहुत जबर्दस किसम की ये फैसिलिटी है और मैंने जैसे आपको पहले भी मैंशन किया था क्योंकि ये वैलफेर स्टेट है तो ये बजट का जो मैक्समिम पॉर्शन है वो अपने सीटिजन्स की बैनिफिट्स पर लगाते हैं ठीक है उनके बैनिफिट्स पर करता है एंड केंड़ हैस बन अफ़ पेस्ट हेल्थ कियर सिस्टम अब बिलीव करें आल अवर दा वर्ल्ड लोग प्रेफर करते हैं कि अगर उनको कोई खुदाना खासा ट्रीट्मेंट की जूर हो तो सपेशलिकों मेजर सर्जिरी की तो यहां आना पसंद करते हैं यहां के डॉक्टर बड़े जबरदस्त हैं क्वालिफाइड हैं को पहले कहा कि आल अव दा वर्ल्ड जो हैं लोग प्रेफर करते हैं को यहां कर अपना इलाज करवा सकें यहां के लोगों के लिए देखें उन्हें तो हलाके पे करना पड़ता है जो बाहर से आते हैं अगर आप दे लिए जाते हैं और इसके लावा कुछ कम्यूंटी सेंटर भी होते हैं सीनियर्स के लिए जहां पर वो जा सकते हैं अपना डे स्पेंड कर सकते हैं और जबरदस्त कि कह सकते हैं एक सूशल लाइफ गजार सकते हैं तो बिलीव करें मैंने बहुत से ऐसे लोग दो एक हैं पीसफूल और बड़ा जबरदस किसम का आप ना कह सकते हैं कि रिटार्मन्ट का अगर टाइंग गजारना जाते हैं तो कैंडा को प्राफर करते हैं यह बड़ा जबरदस कंट्री है बड़ा पीसफूल कंट्री है लाइड डडर की सिचुशन अभी भी यहां बिलीव करें बड़ी जबर्दस्त है इसलिए वो प्राफर करते हैं बड़ी पीसफूल जगा साफ सुतरी जगा हम अपनी बाकी जिदिदीघी न अर आप से जिसको कहते हैं बाकी अले जिदिगी स्कून ना बज़ार नी तो लोग इसको प्राफर करते हैं चलें जी मिलते हैं किसी और वीडियो, होके जी, आला आफेज